सब की चहएते और टीवी के सबसे सक्सेस्फफुल कॉमेडियन में से एक कप Πिल शर्मा एक काणूनी पचड़े में फस गये है कपिल इन दिनों केनिडा टूर पर है जहाँ उनके साथ उनकी टीम भी मौजूद है आप केनेडा टूर के बीच कप्पिल शर्मा के खिलाब एक शिकायत दर्ज हो गई है एक्टर पर कॉंट्रेक्ट ना पूरा करने का आरोप है हाला कि ये मामला हाल फिला हाल का नहीं बलकि साल 2015 का है एटाइम्स की खबर की मुताबिक साई USA आईनसी ने कप्पिल के खिलाब शिकायत दर्ज करवाई है साल 2015 में कप्पिल ने नौर्थ अमेरिका में कुछ शोस का एक कॉंट्रेक्ट साइन किया था जिसी उन्होंने पूरा नहीं किया अमीज जेटली जो अमेरिका के जाने माने शो प्रमोटर हैं उनका कहना है कि कप्पिल ने छे शो करने का कॉंट्रेक्ट साइन किया था जिसके लिए भुकतान भी कर दिया गया था लेकिन कप्पिल ने उनमें से एक भी शो नहीं किया कॉमेडियन ने वादा किया कि वो इसका भुक्तान कर देंगे लेकिन कप्पिल ने ऐसा भी नहीं किया लेकिन ना तो उन्होंने परफॉर्म किया और ना ही किसी चीज का रिस्पॉंड दिया कोड जाने से पहले हमने उनसे कई बार बात करने की कोशिश की लेकिन नहीं हो सकी जेटली ने बताया कि ये मामला अभी भी निव यॉर्क कोड में है और निश्चित रूप से कप्पिल के खिलाब कानूनी कारवाई करेंगे आपको बता दें कि कप्पिल शर्मा पिछले महीने से कैनेडा टूर पर हैं हाल ही में उन्होंने वैंक वर में परफॉम किया था जहां उनके साथ क्रिश्ना अभिशेक, राजी उठाकुर, चंदन, किकुशारदा और सुमोना चकरवरते भी मौजूद थे फिलहाल पूरी टीम टूरंटों में मौजूद है